कहानी एक सुते से गाव की है, जहार रिया और अकास की मुलाकत हुई, जिया एक साथारों लर्की थी, जो अपने खेतों में काम करती थी, और अपने पुरिबार के साथ खुश रहती थी, अकास एक सहर से आया युगोप था, जो अपने काम के सिलसिले में गाव आया था, पह प्रिया ने रिया को देखा और उसके सोरोई सुदोई ने उससे अगरसिद किया। जिया ने आकास की ओदब और सिस्की सार से परफाफित हो कर उसकी मदद की। थीरे थीरे उनकी मुलाखाते बाढ़ने लगी। हर साम प्रिया एक दुसरे के साथ सुमल बिताते। रिया ने आकास को सांदोने रातु में गाउ की सुन्दरता दिखाई। जबकि रिया ने आकास को गाउ के पारंगफारिक त्योहरू और हिती रिवाजू से परिष्टित कराया। समय के साथ उनके दिन एक दुसरे के लिए धरपने लगे। लेकिन विकास को बापस सुहर लुखना परा। उनके दिस प्यार की गहिराई को देखते हुए विकास ने रिया से बादा किया कि वो अपने प्यार को दिखाने और उनके सार्व बश्च बिताने के लिए बापस आईगा। वो दिन आया जम विकास ने अपना बादा पूरा किया। जिया और विकास ने मिलकर एक नई शुरुवात की। और अपने प्यार की कहानी को ऐसुखत अंस दिया। गाव की सांदिनी राते अभी उनके प्यार की गावा थी। जो हमेशा उनके दिलों में समकती रहेगी।